ऊना जिले में धान की फसल उगाने वाले किसानों के लिए राहत की खबर है। इस साल धान का न्यूनतम समर्थन मूल्य सौ रुपये बढ़कर मिलेगा, यानी धान अक्टूबर माह के शुरुआती दिनों में पकना शुरू हो जाएगी और ऐसे में फसल खरीद के लिए जिले के दो केंद्रों में तैयारियां शुरू हो चुकी हैं और किसानों को इन केंद्रों में धान बेचने के लिए पहले ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। इसके बाद टोकन सिस्टम के हिसाब से किसानों की फसल खरीदी जाएगी। धान की खरीद का कार्य 5 अक्टूबर से 31 दिसंबर तक किया जाएगा। जानकारी के अनुसार बीते साल धान का न्यूनतम समर्थन मूल्य उन्नीस सौ साठ रुपये रहा। इस साल ये बढ़कर दो हजार साठ रुपये रहेगा। किसानों के लिए ये फैसला लाभकारी साबित होगा। फसल खरीद के लिए टकारला और टाहलीवाल में केंद्र तैयार किए गए हैं। केंद्रों में पहुंचने वाले धान की सफाई के लिए नौ मशीनों को स्थापित किया गया है। रखरखाव और किसानों के रुकने के लिए भी केंद्रों पर पर्याप्त व्यवस्थाएं की गई हैं। अब जिले में इस बार धान की फसल में उम्मीद से बढ़कर पैदावार की आस है। हालांकि फसल के मुताबिक बारिश नहीं हो पाई। क्षेत्र में अधिकतर धान की फसल वहीं उगाई जाती है जहां सिंचाई की व्यवस्था है। ऐसे में खराब मौसम की मार से फिलहाल इस जिले की फसल का बचाव रहा है। Bureau report, market times TV.